तो आज हम जिस लेंस के बारे में बात करने वाले है वो बहुत ही राढला टेडल लेंस की बीग्जर फिटाग्रफॉर ओर फिल्मेकर के पास होना ही चाही कि मुल्टिपल रीजन की क्यों मुझे ये सुनी का लेंस बहुत ही जादा अच्छा लगता है बट मैं आपको जिनुरिनली बता हूं तो कुछ लोग कंसिडर भी नहीं करते हैं कि लेंस को खरीदने के लिए इसका रीजन बहुत ही जादा सिंपल है उसमें आपको शैलो डेप्ट ओ फील इतनी नहीं मिलती है जितनी कि आपको लोगर एफस्टाफ एपर्चर वाले लेंस में देखने को मिल जाते है लाइक 2.8 1.8 बट इन रियल वो लेंस जोए बहुत ही जादा महेंगे आते हैं और कि अगर आपने ले ले लिया है आप विडियो भी शूट करना चाहते हो तो बट आप उससे आप नहीं ले सकते आपके वाइड के लिए कोई अल्टरनेटिव लेंस नहीं है इन दाट सिचुएशन अगर आपके वाज़ वाला लेंस होता तो वो शैज़से कंपेंसेट कर पाता था बट आपने कि लेंस को ठुकरा के अपने 85 mm ले लिया अपको शैलो डेप्त आफ फील्ड चाहती है तो इसलिए मैंने अपने 1650 कि लेंस को बहुत ही ज्यादा यूस करा था तो इससे पहले मैं आपको इस लेंस के जो सारे प्रो फीचर बता हूं उससे पहले हम कुछ वीडियो देखेंगे जो कि मै मैं आपको इसलिए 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 मैं आपको इसल झाल झाल लök देटो doctor let's start with the first point which is the size itself if you see this lens is very small तो तो इससले है कि शेर्ण रजुगे करता हूँ even like when I'm going out in Delhi just to like role around or just for the breakfast or jab kuch भी करने जारा हु मेर सिर्फ चापने सुनी की बाड़ी ले जाता हु अर इस लेंड ने जाता हूँ just because it is very compact and also one thing that I've noticed is कि are the first dslr १ है थे उनमें भी kit lens बहुत ही जादा बड़े होते थे but I am very impressed कि इसका size बहुत ही जादा चोट है तो I can easily carry this lens anywhere and also the build quality is also very nice and now the second pro feature is this कि this lens actually has a optical study shot so optical study shot इसके अंदर है जैसे कि आपको sony alpha 6500 में आपको in body image stabilization देखने को मिल जाता है वैसी आपको इस lens में जो optical study shot होता है smoothness provide करता है stability provide करता है मेरे 6400 में जो है in body stabilization नहीं है but मेरे kit lens में optical study shot है इस वज़े से जो है इस से बनाई विडियो थोड़ी सी smooth हो जाएंगी अगर मैं आपको एक टे सकता हूं तो आगर आपको इस lens को जो है 1650 is actually a very good focal length if you want to shoot close up तो आप close भी से जा सकते हो अगर आपको वाइट चाहिए तो वाइट भी जा सकते हो तो इसका जो जूम रेंज है न 16-50 वह बहुत ही जादा अच्छा है और फिफ्टी एमें पे जो आप इस lens से पर आप इस शूट करते हो तो यह इतना शार्प नहीं रहता है बट अफकोस मनलब आप in post production you can add some digital sharpness if you want to I think for the social media content it is still very usable तो अगर आप photos भी कीचने वाले इस lens से तो वह भी आपको शार्प ही आएंगी the first kit lens जो आप जो camera लेोगे उसके साथ जो kit lens आप purchase करोगे आप उससे बहुत कुछ सेख सकते हो you can grow your skills and of course you will get to know कि what type of shooter you are like आपको शूट करने में क्या पसंद आता है तो एक बर आगर आपकी यह तीन चीज़े finalize हो जाती है तब ही sense बनता है कि आप एक महेंगी glasses पर इंवेस्ट करें like 2.8 या 1.8 या 1.4 so yes that's all for this week video guys and let me know कि आप में से कौन सी लोग हैं जो कि अभी भी जिनके बास kit lens है or kit lens से शूट करना पसंद करते हैं because मैं अभी भी अपनी vlogs व्लोग इस kit lens से ही शूट करता हूं so yes that's all for this week video guys I'll catch you guys in my next video and make sure you guys subscribe to my youtube channel and yeah thanks for watching peace out